हेलो उजांकियंस, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल OJAANK TIMES में। मैं हूं आपके साथ काजल। किसी ने सोचा भी नहीं था कि तेजी से बढ़ते शेयर मार्केट की स्थिति मजबूती के बाद लड़खड़ा जाएगी। आखिर क्या कारण है कि शेयर मार्केट में गिरावट का दौर जारी है? बता दें कि देश में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है। बड़ी तबाही के संकेत भी मिल रहे हैं। कल यानी सोमवार को शेयर मार्केट बुरी तरह से धड़ाम से गिर गया। रिपोर्ट्स के अनुसार शेयर बाजार में गिरावट का सिलसिला अभी भी जारी है। बीते हफ्ते लगातार तीन दिनों की गिरावट के साथ बंद हुआ बाजार सप्ताह के पहले दिन खुलते ही धड़ाम से गिर गया। वहीं बीएसई का सेंसेक्स 1130 अंक टूटकर खुला, जबकि एनएसई के निफ्टी ने 300 से लुढ़क कर कारोबारी की शुरुआत की है। चार दिन की छुट्टी के बाद सप्ताह का पहले कारोबारी दिन यानी सोमवार को शेयर बाजार कमजोर वैश्विक संकेतों के चलते एक बार फिर लाल निशान पर खुला। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज का 30 शेयरों वाला सेंसेक्स सूचकांक 1130 अंक यानी एक दशमलव नौ चार फीसदी फिसलकर सत्तावन हजार दो सौ नौ पर के स्तर पर खुला, जबकि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के निफ्टी सूचकांक ने दो सौ निन्यानवे अंक यानी एक दशमलव सात एक फीसदी टूटकर सत्रह हजार एक सौ छिहत्तर के स्तर पर कारोबार शुरू किया। इस बीच बात करें निवेशकों को होने वाले नुकसान की, बाजार की शुरुआत के साथ ही निवेशकों को करीब तीन लाख करोड़ रुपए का नुकसान हो गया है। बाजार खुलने के साथ ही लगभग 950 शेयरों में तेजी आई है, वहीं 1611 शेयरों में गिरावट आई है और 142 शेयरों में कोई बदलाव नहीं हुआ है। फिलहाल की बात करें तो बीएसई का सेंसेक्स 1240 अंक की गिरावट के साथ सत्तावन हजार एक सौ निन्यानवे के स्तर पर कारोबार कर रहा है, जबकि एनएसई का निफ्टी तीन सौ उनतीस अंक फिसलकर सत्रह हजार एक सौ सैंतालीस के स्तर पर आ गया है। वहीं इससे पिछले सप्ताह के बुधवार को शेयर बाजार की शुरुआत हरे निशान पर हुई थी, लेकिन दिन भर के उतार चढ़ाव भरे कारोबार के बाद अंत में दोनों इंडेक्स गिरावट के साथ बंद हुए थे। बीएसई का सेंसेक्स दो सौ सैंतीस अंक यानी शून्य दशमलव चार एक फीसदी टूटकर अंठावन हजार तीन सौ उनतालीस के स्तर पर बंद हुआ था, जबकि एनएसई का निफ्टी सूचकांक 55 अंक यानी शून्य दशमलव तीन एक फीसदी फिसलकर सत्रह हजार चार सौ छिहत्तर के स्तर पर बंद हुआ था। ब्यूरो रिपोर्ट, OJAANK TIMES. तो दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद है कि आपको दी गई इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आपको लाभदायक होगी। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नए इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बने रहे OJAANK TIMES के साथ। और हाँ, जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल यानी OJAANK TIMES को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।